जब से Lockdown शुरू हुआ है, इंदौरी चटोरों की तो जैसे मुसीबत ही हो गई है। जाएं तो जाएं कहां और अपनी खाने पीने की चीजें कहां से लाएं। अभी कुछ दिन पहले ही 56 dukan अपने नए अवतार में लोगों के सामने आई थी। लोगों की चहल-पहल शुरू ही हुई थी और लोगों ने स्वाद चखना शुरू ही किया था कि इस Lockdown ने सब बिगाड़ दिया। लेकिन आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी खबर जिसे सुनकर आपको थोड़ी शांति तो मिल ही जाएगी। ये खबर है आपकी फेवरेट जगह 56 को लेकर। Lockdown के बाद 56 आपको एक अलग ही अंदाज में नजर आने वाला है। अभी तो 31 मई तक पूरे देश में Lockdown लगा हुआ है और इंदौर भी पूरे तरीके से बंद है। लेकिन 56 को लेकर एक खबर सामने आई है और वो ये है कि हाल ही में नगर निगम आयुक्त प्रतिभा पाल ने स्मार्ट सिटी के तहत किए जा रहे कार्यों का निरीक्षण किया है और इसी के तहत कुछ बदलाव करने की भी बात कही है। निगम आयुक्त प्रतिभा पाल ने निर्देश दिए हैं कि जंजीरवाला चौराहा से लेकर 56 dukan तक आने वाली सड़क पर जो गार्डन बना है उसकी जगह वाहन पार्किंग बनाई जाए और बच्चों के खेलने के लिए चिल्ड्रंस प्ले एरिया का निर्माण करने की बात भी कही है। नगर निगम आयुक्त प्रतिभा पाल ने 56 क्षेत्र का दौरा किया और इस दौरान मेंटेनेंस करने वाली एजेंसी को निर्देशित किया कि आने वाले समय में यहां पर कार्य में कोई त्रुटि नहीं दिखनी चाहिए। इस दौरान निगम आयुक्त प्रतिभा पाल ने वहां मौजूद सभी कर्मचारियों और अधिकारियों से बात की और उन्हें जरूरी निर्देश दिए। साथ ही शहर की सुंदरता और 56 dukan की सुंदरता पर काम करने की बात कही। इस दौरान commissioner madam Pratibha Pal, additional commissioner Sandeep Soni, Krishna Kakade Swachh Bharat mission, Ashish Kapse chief sanitary inspector तथा जोन 9 के सब इंजीनियर तथा स्मार्ट सिटी के अधिकारी मौजूद थे। इस मीटिंग के दौरान 56 dukan या शहर का कोई और मार्केट या फूड मार्केट खुलने के कोई निर्देश नहीं दिए गए, ना ही इस तरह की कोई बात की गई है कि Lockdown के बाद किस तरीके से दुकानें खोली जाएंगी, ये भी नहीं बताया गया है। लेकिन जिस तरीके से 56 dukan का निरीक्षण किया गया और वहां के कार्यों को और बेहतर करने की बात कही गई, उससे यही लगता है कि इंदौरी चटोरों की फेवरेट जगह 56 dukan जल्द ही खुलेगी और वहां पर फिर से आप स्वाद का आनंद ले सकेंगे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.